खीरा खाने के बाद तुरंट पीते हैं पानी तो बदले अपनी ये आदत, सरीर में होने लगेगी ये दिक्कते हैं। गर्मियों में डिहाइडरेशन की समस्या तो बेहत आम बात है। गर्मियों से बचने के लिए लोग पानी पीने के साथ साथ ऐसे फल जादा खाना पसंद करते हैं जिसमें पानी की मादरा जादा होती हैं। खीरा खाने के बाद क्यों नहीं पीना शाहिए पानी। खीरा खाने के बाद पानी पीने से इसलिए मना किया जाता है क्योंकि इसमें 95 प्रतिशत पानी होता है ऐसे में अगर खीरा खाने के बाद आप पानी पी लेते हैं तो वो आपको फायदे के जगा नुकसान पहुँचाता है दरसल खीरा खाने के बाद पानी पीने से उसमें पोशक्तत्व होते हैं उससे सरीर को फाइदा पहुचाने के बदले नुकसान पहुचने लगता हैं इसलिए खीरा खाने के बाद तुरंट पानी नहीं पीना चाहिए खाली पेट खीरा खाना सिहत के लिए नहीं है फायदे मन्द खाली पेट खीरा खाना सिहत के लिए विल्कुल भी फायदे मन्द नहीं है क्योंकि ये सरीर को हाइडरेट रखने के साथ सरीर से टॉक्सिंस बहार निकालने का काम करता है वजन कम करने के लिए रामबान है खीरा अगर आप जल्दी में वजन कम करने की सोच रहे हैं तो आप खीरा की हेल्प ले सकते हैं खीरा में भरपूर मात्रा में फाइवर होता है जिसकी वज़ा से खीरा खाने के बाद लंबे समय तक आपको भूक नहीं लगती है आपका पेट भरा हुआ रहता है लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको भरपूर खीरा खाना चाहिए बलकि एक सिमित मात्रा में ही खीरे का सेवन करना चाहिए